हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि html में वेब पेज में हेडिंग कैसे दी जाती है, जैसे सबसे बड़ी हेडिंग, उससे छोटी, उससे छोटी और सबसे छोटी हेडिंग कैसे दी जाती है, इसके बारे में इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जानते हैं कि हेडिंग क्या है। तो यहाँ पे ये देखो heading tag, तो हेडिंग जो होती है एच वन से लेके एच सिक्स तक होती है। इसके बाद इसकी डेफिनेशन यहाँ पे जानेंगे। HTML supports six different level of headings H1 through H6. The highest level of header format is H1. जो सबसे बड़ी हेडिंग होती है वो H1 होती है and the lowest level is H6 और सबसे छोटी हेडिंग जो होती है वो H6 होती है। That is H1 tag specifies the text with maximum size and h6 tag specifies the text with minimum size. All the styles appear boldface and the size of the heading depends on the level chosen, that is h1 to h6. यहाँ पे हम h1 को स्टार्ट करेंगे, h1 लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे कुछ लिखेंगे टेक्स्ट वगैरह, इसके बाद h1 को बंद करेंगे। तो जो टेक्स्ट इसके बीच में लिखा जाएगा वो सबसे बड़ा टेक्स्ट होगा। तो h1 से जो छोटी हेडिंग होगी वो h2 होगी, h2 से जो छोटी हेडिंग होगी वो ये होगी h3। तो यहाँ पे ये देखो h4 tag आ गया है, ये जो हेडिंग होगी ये छोटी होगी h3 से, h5 जो है h4 से छोटी हेडिंग होगी और जो सबसे छोटी हेडिंग है वो है h6। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो h1 है, जो भी हमने लिखा होगा h1 के बीच में वो सबसे बड़ा होगा, और ये जो h6 है, जो भी हमने h6 के बीच में लिखा होगा वो सबसे छोटा टेक्स्ट होगा। इसके बाद हम प्रैक्टिकली इसको देखते हैं। यहाँ पे ये एक प्रोग्राम है, create a web page to display multiple heading using H one H six tag. तो ये प्रोग्राम हम नोटपैड में को करेंगे। ये हमने नोटपैड को ओपन किया हुआ है और इसमें heading tag का यहाँ पे प्रोग्राम किया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है html, उसके नीचे हेड, उसके नीचे टाइटल, और टाइटल में हमने दिया हुआ है हेडिंग। इसके बाद टाइटल को बंद किया हुआ है, इसके बाद हेड को बंद किया हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है बॉडी। तो जो भी लिखने का काम हम करेंगे वो बॉडी के अंदर करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम h1 लिखेंगे, यहाँ पे h1 लिखा और यहाँ पे हमने कुछ भी यहाँ पे लिख दिया, जैसे H T M L heading H one tag. इसके बाद h1 को यहाँ पे बंद किया, इसके बाद यहाँ पे h2 स्टार्ट किया, यहाँ पे कुछ लिखा, यहाँ पे h2 को बंद किया, इसके बाद फिर यहाँ पे h3 ये लिखा, इसके बाद यहाँ पे कुछ लिखा, इसके बाद यहाँ पे हमने h3 को बंद किया, इसके बाद h4 को लिखा, इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट लिखा, इसके बाद h4 को बंद किया। इसी हिसाब से h5 लिखा, यहाँ पे टेक्स्ट लिखा, इसके बाद यहाँ पे h5 को बंद किया और यहाँ पे हमने सबसे छोटी हेडिंग h6 और इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है और यहाँ पे h6 को बंद किया हुआ है।
और इसके बाद हम बॉडी को बंद करेंगे, यहाँ पे लास्ट में html को बंद करेंगे। तो ये यहाँ पे हमने प्रोग्राम लिखा हुआ है हेडिंग का। तो ये जो हेडिंग है जैसे एच वन, यहाँ पे हमने लिखा हुआ है H T M L heading H one tag. ये जो होगा ये सबसे बड़ी हेडिंग आएगी, इसके बाद इससे छोटी ये हेडिंग आएगी एच टू, इसके बाद एच थ्री उससे छोटी आएगी, इसके बाद एच फोर उससे छोटी आएगी, इसके बाद एच फाइव उससे छोटी आएगी और सबसे छोटा जो टेक्स्ट लिखा हुआ आएगा वो एच सिक्स आएगा। तो इसकी हम यहाँ पे आउटपुट देखेंगे कि ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसके बाद यहाँ पे हम फाइल पे जाएंगे, इसके बाद सेव एज पे जाएंगे। सेव एज पे जाने के बाद इसको कहाँ पे सेव करना है, डेस्कटॉप पे सेव करना है। यहाँ पे हम फाइल नेम देंगे, तो यहाँ पे हमने फाइल नेम दिया ए एस, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद एक्सटेंशन लगाएंगे डॉट html, ये एक्सटेंशन लगाई। इसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे ये देखो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में ए एस नाम की फाइल आ गई है, इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे हमारे पास ये टेक्स्ट लिखा हुआ आ जाएगा। ये जो ऊपर सबसे पहली लाइन है ये जो है ये एच वन है। ये देखो यहाँ पे हमने एच वन ये लिखा हुआ है, तो ये जो लिखा हुआ है सबसे बड़ी हेडिंग है ये। ये जो एच टू है यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये जो है एच वन से छोटी हेडिंग है एच टू। ये इसके नीचे देखो एच थ्री ये उससे छोटी है। इसके नीचे ये देखो एच फोर ये उससे छोटी है। उसके नीचे ये देखो एच फाइव ये उससे छोटी है। और सबसे छोटी हेडिंग जो है ये h6 है। तो इस तरह वेब पेज बनाते समय अगर हम सबसे बड़ा टेक्स्ट लिखना चाहते हैं तो हम एच वन यूज़ करेंगे। अगर हम सबसे छोटा टेक्स्ट लिखना चाहते हैं तो हम एच सिक्स यूज़ करेंगे। तो इस वीडियो में हमने heading tag के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।